है वाट सब कराईज के दो सभी तू वेलकम है अपने फ्लेम डेविल के फाइनल पार्ट में तो आज की वीडियो बहुत ही जादा खतरनाक होने वाली है और बहुत ही मज़ाने वाल है और आज सभी से एक रिक्वेस्ट है यार इस टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर कर देना ठीक है और पहला आकन भी प्रेस कर लेना और आप से हो सके तो यार इंस्सक्राइब भी आजाना लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ठीक है तो चलिए जहाद देर नहीं करते आज को फाइनल पार्ट स्टार्ट कर लेते हैं अब यह किसकी कॉल आ रही है अरे यह तो रोलेक्स कॉल है पहले काडं़ी साइट पर लगाती हूं हाड कि हो अड़ बोलो जोकर का कुछ पता लुझा अरे तुम आबी भी जोकर को ढूढ़ हो क्या है छों ठूंता रही हूं चूं क्या हुँ अरे वो इन रायंगें मिस्टाआ इसे डाल के वह कुर टीज के नेट आखर ये किसना अटेक किया मेरे पे तु बहुत दिनों बाद एंजल हम वापस मिल रहे हैं ये क्या तुम तुम्हे तो मार दिया था ना हमने तुम फिर से कैसे जिन्दा हो गई पिछली दफ़ा तुम लोगों ने मेरे स्कूल में पेटी बनाती थी पर तुम लोगों क्या लगा मैं जिन्दा नहीं हो सकती मेरे भाई ने मझे जिन्दा किया है फ्लेम टैवल ने और अब तुम लोगों के बारी है मरने की तो चलो अब पता नहीं कहा है पेरा बेटा किस हालत में होगा ये सब फ्लेम की वज़े से हुआ है उसको मैं कभी माफ ने करूंगी अब ये कौन आया देखती हूँ मैं जाकर अरे इरिडेसन तुम अरे क्या हुआ तुम रो क्यो रही हो आखर बात क्या है पहले तुम अंदर आओ फिर बताती हूँ अब बताओ आखर हुआ क्या है तुम्हारे साथ जो इतना रोए जा रही हो कोई कोल्डन सा बंदा आया था यहां पर उसे मेरे पती सा मतलब था लेकिन वो मेरे बेटे को उठा कर ले गया पता नहीं अब वो किस हालत में होगा ओ तो फैरो इसलिए बार बार मेरे से इसका एड्रेस पूथ रहा था इस तरह जबरदस्ती फैरो को उसके लड़के को नहीं उठाना चाहिए था अच्छा तुम फिकर मत करो मैं तुम्हारे बेटे को ढूंड कर लेकर आऊंगी रो मत तुम बस थोड़ा टाइम दो मुझे ठीक है एरी डैसन आखिर उस फ्लेम टैविल ने इसको जिन्दा करा ही दिया इतने दिनों बाद लगता है मेरे फैंस को छोड़के और किसी को खुशी नहीं हो रही मेरे आने की पिछली बार तुमने हम सभी की नाग में दम करके रखा था और तुम्हें हराते राते मैंने अपनी खुद पेटी बन वाली थी पता है मुझे अच्छे से पोसाइडन पर इस बार भी तुम लोग की ही बनेगी मुझे चोड़के ऐसे फाइट करने में बिलकुल भी मजा नहीं आ रहा है लगता है थोड़ा लेवल अप करना ही पड़ेगा क्या मतलब है तुम्हारा अभी पता चल जाएगा पहां गए तुम लोग ओहो तो वहां पड़े हो इतनी जल्दी हार मान गए चलो उठो अब फाइट करो मेरे से उसाइडन आखिर ये हो क्या रहा है हम दोनों एक सूट इसको हरा नहीं पारे जबकि ये अभी लेवल 3 के फॉर्म में अवलांच उस फ्लिम डेविल ने कुछ तो किया है जिसकी वज़े से ये और भी पाउरफुल हो गया है बात में बहुत हो गई चलो अब फाइट करो चलो अब तुम लोगों की पेटी बनाई जाए अरे हाँ मुझे तो एक जरूरी खाम था सबसे पहले उसे निप्टा आता हूँ फिट तुम लोगों का नंबर आगा अभी के लिए छोड़ देता हूँ उसाइडन आस तो इसने हमें लगबग मारी दिया था मुझे तो इहरानी हो रही हमारी पाउर्स किसी काम की नहीं इसके आगे आखिर कहां गया यह यही तो आया था यही पे हो मेरे बच्चे तुझे छोड़े के कहां जा सकता हूँ मैं बहुत उची-उची बाते कर रहा है लगता है पिछली बार की पेटी भूल गया है कैसे बनीदी तरी यह कौन सी जगे पर लेकर आ गई हो तुम मुझे हाँ अच्छी नींद आई होगी तुम्हे तो मुझ पर चुब के अटेक करती हो तुम तुम्हे तो छोड़ूंगी नहीं मैं वो सब छोड़ो अपने फ्रेंड से मिलो अरे कार्लो यह तो विकेंडी में था तुम कहां से लेकर आ गई इसे बिचारा विकेंडी में घूम रहा था इधर उधर तो मैंने सोचा इसको उठा कर ले ही चलती हूँ अरे इंजल तुम्हे याद तो होगा पिशी दफ़ा तुमने मेरी पेटी कैसे बनाई थी बिल्कुल वैसी पेटी आज मैं इसकी बनाऊंगी देखो अच्छा नहीं होगा अगर तुमने इसे हाथ भी लगाये तो अब तो कमफम बनाऊंगी अरे नहीं कार लो तुझे तो अब मैं छोड़ने वाली नहीं मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब कोई ऐफे मरता है ओ तो फुल गुसे में हो अभी अवुण को अब मुझे अच्छा यह थाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएe एंजल तुम ठीक तो हो जोकर इसने कार्लो की पेटी बनाई है इसे आज किसी भी हालत में छोड़ना नहीं है पिछली बार ये भी तुम्हारे साथ था ना चलो अब दोनों की साथ में पेटी बनाऊंगी चलो एंजल अब उड़ जाओ इसकी फिर से बेटी बनाते है पहले की तरह अब तो ये कन्फर्म मरेगी तुम्हारे इस आटेक से कुछ नहीं होने वाला मुझे चूकर ये लास्क में तुम्हारे अटेक ये तो नहीं होते हाँ पता है मुझे एंजल पर कुछ भी हो काफी पारफुल अटेक हुआ मेरे से इस बार लगता है तुम्हारी पावर्स चेंज हो रही है हम शायद हर जगा भागिने सचा एक जगा रुक के फाइट क्यू नहीं कर लेता डर लगता क्या मेरे से फाइट करने में ओह तो तुझे लगता है मैं तेरे से डरता हूँ और इसलिए भाग रहा हूँ तल ठीक है अब नहीं भागूँआ फुरी तर पहले बहुत चोड़े मौके बात कर रहा था क्या हुआ हवा निकल गई चलू ठब मेरे बेटे को जबरतस्ती उठा के लग के आया था ना अब तुझे हमेशा के ले सुला देता हूँ यह यह हुआ क्या भी अब यह इसको क्या हुआ अच्छा इतने दिनों में तूने भी तरक्य कर ली लग रहा है यह नया फॉर्म लेक है पर यह मुझे नहीं रोक पाएगा इसके यह अटेक मेरे अटेक से पॉरफुल कैसे अखिर यह इस है क्या अभी तुझे भी बताता हूँ फैरो दिमाग ठीक तो है एक बच्चे पर अटेक कर रहे हो तुम आखिर इस फॉर्म में तुम्हे हो गया जाता है होश में नी रहते क्या तुम सॉरी सॉरी मेरे दिमाग से निकल गयाता है सब तेरी इतनी हिम्मत मेरे बेटे बैटा करता है साले तुझे छोड़ूगा नी मैं अरे यह क्या तुम तो ले आई मेरे बेटे को तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया रिडेफन मा आखिर आपको इसको शुक्रिया बोल लियो जिसने उस बंदे को यहां पे बेजा था उसको क्या? तुम्हें पूरी बात नहीं पता इसने ही उस बंदे को यहां पे भेजा था हमारे घर और अब वहाँ समुए जबर्दस्ति उठा लियाई ताकि पापा की पेटी बना दे आराम से वो लोग तुमने हमारे साथ धोका किया? देखो मेरा यकीन करो मुझे नहीं पता था कि तुम फिलेम डैवल के घर से हो वरना मैं फैरो को एड्रेस कभी नहीं देती मैंने तो तुम्हें अच्छा दोस समझा था लेकिन तुमने हमें ही धोका दे दिया मेरा यकीन करो मैंने धोका नहीं दिया है तुम्हें मुझे जरा अंदाजा नहीं था कि फैरो आके यहां पर इस तरी किसे करेगा मुझे कुछ नहीं सुननी तुम्हारी बाते अभी के अभी फॉरण निकल जाओ मेरे घर से ठीक है जैसे तुम्हारी मरजी लेकिन जाते जाते मैं एक बात कहूंगी इसमें ना तुम्हारी गलती है और ना मेरी ये सब तुम्हारे हस्बेंड की गलती है ना वो हमारे फ्रेंड्स पर टेक करता और ना हम यहां आते चलो बाए अरी ये क्या इस आलम मैजिस्टिक कहां से टपक गया इसकी तु पेटी बन गे थी पिछली बार तुम गलत सोच रहे फ्लेम डेविल उस समय तुम्हारी ये बनी दी सिर्फ मेरी नहीं मुझे फल्ट नहीं पड़ता कि तुम दो हो चाहे एक पिछली बार भी तुम दोनों से फाइट करे थी इस बार भी देख लूँगा बस इत्ती देश से हम लोग ने बहुत मजाक मस्ती कर ली और फाइनल अटैक करते हैं फेहरो पिछली बार से ज्यादा पावरफुल है हमें बहुत तगड़ा अटैक शी होगा इसको हराने के लिए मैं समाज गया तुम्हारी बात मैं इस्टिक चलो अब इस किस्ता कहतम करते हैं हमें इसा के लिए यह गो